वीडियो हमने ये जाना था कि मैप क्या होता है और कितने टाइप के होते हैं। इस वीडियो हम विद प्रैक्टिकल जाने वाले हैं HashMap को हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं इसके बारे में। ओके, तो सबसे पहले मैं एक प्रोजेक्ट क्रिएट करता हूँ। तो सिंपली इसलिए मैं इक्लिप्स में आ गया और यहाँ से फाइल पे आऊँगा। फाइल पे आने के बाद यहाँ से न्यू पे क्लिक करूँगा और सिंपली यहाँ से मैं चूज करूँगा प्रोजेक्ट को। ओके, और यहाँ से हम जावा के अंदर आएंगे और ये सिंपली प्रोजेक्ट को सेलेक्ट कर लेंगे और नेक्स्ट क्लिक करेंगे और यहाँ से अपने प्रोजेक्ट का नेम दे देंगे। तो मैं सिंपली देता हूँ यहाँ पर मैप अंडर स्कोर, इसको एज ए नेम दे देता हूँ ट्यूटोरियल्स। ओके, तो ये हमारा प्रोजेक्ट का नेम हो गया map tutorial. और यहाँ पर मैं इसका जो टी रखूँगा वो एज ए कैपिटल रखूँगा। और यहाँ जावा का अपना वर्जन सेलेक्ट कर सकते हो। तो फिलहाल मैं फोर्टीन ही रखता हूँ, अगर आपके पास एटलीस्ट एट यूज़ करना है। ओके, सिंपली यहाँ से मैं फिनिश पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से don't create पे फिलहाल क्लिक क्रिएट करते हैं, ओपन पर्सपेक्टिव पे क्लिक करते हैं, नो दिक्कत। ओके, और प्रोजेक्ट एक्सप्लोर पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ से आप देख सकते हो सिंपली हमारा ये मैप ट्यूटोरियल क्रिएट हो चुका है, राइट। अब यहाँ से लेंगे एस आर सी पे आएंगे, एस आर सी पे आने के बाद राइट क्लिक करूँगा और न्यू पे आऊँगा और न्यू पे आने के बाद सिंपली मैं पैकेज देता हूँ। ओके, और उस पैकेज नाम तो कॉम डॉट मैप सिंपली देता हूँ और डॉट ट्यूट देता हूँ। ये हमारा पैकेज का नेम रहेगा। जो भी हम आप क्लास क्रिएट करने वाले हैं विद इन इसी पैकेज के अंदर क्रिएट करने वाले हैं। ओके, तो सिंपली यहाँ से आते हैं और यहाँ से अपना राइट क्लिक करते हैं न्यू पे और क्लास पे क्लिक करते हैं और सिंपली दे देते हैं यहाँ पर हम HashMap डेमो के नाम से मैं क्लास क्रिएट करते हैं। ओके, तो इस और सबसे पहले मैं यहाँ से क्या काम करता हूँ, जो हमारा ये क्लास क्रिएट हो गया और इसको प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर जो इसको मैं यहाँ से मिनिमाइज करता हूँ कि मेरे होल स्क्रीन पे एज ए कोड ही दिखाई दे। तो यहाँ पर मेन मेथड को सबसे डिक्लेयर करता हूँ, मेन कंट्रोल स्पेस करिए तो ये पूरा आपको सजेस्ट करेगा। तो यहाँ से आप मेन मेथड क्रिएट हो गया। अब अपने को करना क्या है, यहाँ से HashMap को क्रिएट करना है। तो HashMap को क्रिएट करने के लिए सिंपली अपने को लिखना है यहाँ पर हैश और कंट्रोल स्पेस बाई तो आपको सजेस्ट कर देना और ये HashMap अपने को चूज करना है। कहाँ से, जावा डॉट यूटिल पैकेज से अपने को HashMap को इंपोर्ट करना है। यहाँ से आप देख सकते हो import Java dot util hash map से आ गया। अब यहाँ पर एक की की एंड वैल्यू लिखा है, तो अपने को ये मेंशन करना है कि की हम किस टाइप के डाटा को रखने वाले हैं एंड वैल्यू में किस टाइप के डाटा को रखने वाले हैं। तो फिलहाल के मैं की मैं as a string data type store करने वाला हूँ और वैल्यू में फिलहाल के लिए मैं एज ए इंटीजर ले लेता हूँ। ओके, और यहाँ से नम दे देता हूँ। ओके, नंबर ले लेता हूँ और न्यू इक्वल टू न्यू और यहाँ से हम HashMap ले लेंगे और सिर्फ सेमी कॉलन लेंगे। तो इस तरीके से हमारा HashMap क्रिएट हो जाएगा। ओके, और इसका रेफरेंस वैल्यू का नाम रहेगा नंबर। अगर हमको उस HashMap में कोई वैल्यू को अब इंसर्ट कराना है तो सिंपली यहाँ पर लिखेंगे नंबर डॉट और यहाँ पर हम पुट मेथड को यूज करेंगे। पुट मेथड का काम क्या होता है, डाटा को इंसर्ट कराना होता है इस पर्टिकुलर मैप में। अब यहाँ से देखिए हमने क्या लिखा है की, और जब भी हम प्रीवियस वीडियो में बताया था कि जब भी आपको मैप में कोई डाटा को हम स्टोर करते हैं तो वहाँ पर की एंड वैल्यू रखते हैं। ओके, तो सिंपली यहाँ से हम क्या रहते हैं, हमारा की क्या है, स्ट्रिंग टाइप का। It means जो भी हम डाटा यहाँ पर देंगे वो स्ट्रिंग टाइप लेंगे, तो यहाँ पर हमको डबल कोट लिखना पड़ेगा। तो सिंपली मैं यहाँ पर ले लेता हूँ वन, और जो हमारा वैल्यू रहेगा वो रहेगा हमारा वन। ओके, इंटीजर टाइप का, तो सिंपली यहाँ से मैं वन दे दिया। इसी तरह इस लाइन को कॉपी करता हूँ, कंट्रोल आल डाउन कीवर्ड को यूज करके कुछ पर्टिकुलर लाइन को कॉपी करना। और मैंने आपको यही बताया कि अपने को जो की रखना है वो यूनिक रहना चाहिए, और की हमारा किस टाइप का, स्ट्रिंग टाइप का है, तो सिंपली यहाँ पे टू दे दिया। ओके, और यहाँ से भी टू दे देता हूँ एंड थ्री दे दूंगा सिंपली यहाँ से। तो ये हमारा यहाँ से अगेन मैं थ्री मेंशन करता हूँ और इसको सिंपली फोर दे देता हूँ। तो यहाँ से अगर मैं इसको फोर कर दिया, तो इस तरीके से हम ये कुछ एलिमेंट को पर्टिकुलर मैप में हमने स्टोर कर दिया, जहाँ पर हमारा की किस टाइप का है, स्ट्रिंग टाइप का, और हमारा वैल्यू किस टाइप का हमने दिया है, इंटीजर टाइप। तो यहाँ पर हम इसलिए इंटीजर टाइप की इसके अंदर वैल्यू दिए हैं। ओके, सबसे पहले इसको मैं प्रिंट करके दिखाता हूँ। System dot out dot print L N simply यहाँ दे दिया, और यहाँ से हम सिंपली नंबर ले लेता हूँ। नंबर लेने के बाद यहाँ से कंट्रोल ऐसे सेव करता हूँ, राइट क्लिक करूँगा और सिंपली यहाँ से आ जाऊँगा मैं रन एज जावा एक्सटेंशन पे हिट कर दूंगा। ओके, तो यहाँ देखिए फोर वन टू थ्री। और एक चीज़ हम आपको बताए थे कि हैश मैप जो होता है डाटा को स्टोर करता है रैंडम ऑर्डर में। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस ऑर्डर हम डाटा को इंसर्ट किए उस ऑर्डर हमें यहाँ पर आउटपुट मिला, एक रैंडम ऑर्डर में हमें आउटपुट मिला। पहले हमें फोर आ गया, वन आ गया, एंड टू आ गया, देन थ्री आ गया। लेकिन हमने ऑर्डर किया था one two three four order में किया था, इस ऑर्डर में किया था, लेकिन हमको डाटा इस ऑर्डर में मिल गया है। तो हैश मैप को कब यूज करना है, जब हमें वैल्यू को की एंड वैल्यू पेयर में स्टोर करना हो और हमारे लिए ऑर्डर मैंडेटरी ना हो, कोई भी ऑर्डर रहेगा वो चलेगा, तो उस सिचुएशन में हमको हैश मैप यूज करना है। ओके, अब मैं एक चीज़ बताया कि यहाँ पर की यूनिक रखना है। सपोज मैं यहाँ पर अगर की वन दे दूँ तो देखिए क्या होगा, यहाँ पर की ये भी वन है और की ए भी वन है। अगर दो हमने डुप्लीकेट की एंटर कर दिया, ओके, तो इस सिचुएशन में क्या होगा, देखिए सिंपली यहाँ से रन एज आता हूँ, जावा एक्सटेंशन पे हिट करता हूँ और यहाँ से देखिए जो हमारा वैल्यू जो था वो हमारा ओल्ड की था, पहले क्या था वन था, वन की वैल्यू वन था, अगेन हमने की क्या पे क्या पास कर दिया, वन कर दिया, तो जो उसकी ओल्ड वैल्यू था उसको रिप्लेस करके न्यू वैल्यू को यहाँ पर रिप्लेस कर देगा। ओके, अगर आप न्यू की के साथ को कोई वैल्यू डाल रहे हो तो ओल्ड वाले को रिप्लेस करके न्यू वाले को दे देगा। ओके, तो आई होप आपको ये होल कॉन्सेप्ट समझ आया हो कि कैसे हम हैश मैप को क्रिएट कर सकते हैं और हैश मैप डाटा को इंसर्ट करा सकते हैं। ये इसकी नॉर्मल सी इंट्रोडक्शन थी। नेक्स्ट वीडियो में अनदर टॉपिक्स बारे में विद प्रॉपर डिटेल से बात करेंगे।